हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो अभी हम लोग देखेंगे आ, कल कौन से लेवल्स nifty में इंपॉर्टेंट होंगे और हम लोगों ने जो कल लेवल्स डिस्कस किए थे तो किस तरह से वो वर्क किया। तो देखो आ, हम लोगों ने nifty में सिंपल रखा था और मैंने आप लोगों को कल ये भी कहा था कि आ, कुछ दिन से आ, अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो लगभग दो तीन महीने से तो देखोगे कि खासकर bank nifty या सेंसेक्स के एक्सपायरी में मार्केट क्या करता है, एक्सपायरी से एक दिन पहले या तो वॉलेटाइल हो जाता है या ट्रेंडिंग हो जाता है, ठीक है, या ट्रेंडिंग हो जाता है। और एक्सपायरी के दिन क्या होता है, मार्केट सेलर एक्सपायरी हो जाता है, ठीक है। देखो आ, सेलर एक्सपायरी होना, मैंने कल भी आप लोगों को ये बात समझाई थी कि सेलर एक्सपायरी होना उसका मतलब ये नहीं होता है कि मार्केट नीचे जाएगा, ठीक है। इसका ये मतलब सिंपल सा नहीं होता है कि मार्केट नीचे जाएगा। सेलर एक्सपायरी का मतलब होता है कि मार्केट साइडवेज हो जाएगा, साइडवेज हो जाएगा, ठीक है। वैसे क्या होता है, जनरली मार्केट जब सेलिंग में होता है, ठीक है, अभी मैं सेलिंग कह रहा हूं ना कि सेलर एक्सपायरी, सेलिंग में जब होता है तो कॉल को शॉर्ट किया जाता है और ट्रेंड जो है वो बेरिश होता है, ठीक है। ट्रेंड वो जो होता है वो बेरिश होता है। बट सेलर एक्सपायरी या सेलर डे में क्या होता है, सेलर डे में क्या होता है, मार्केट साइडवेज हो जाता है। ये जरूरी नहीं है कि एक्सपायरी ही हो, बट सेलर डे में मार्केट साइडवेज हो जाता है। और साइडवेज में क्या होता है, सेलर जो है उनको पुट भी सेल करके प्रॉफिट मिलता है और कॉल भी शॉर्ट करके प्रॉफिट मिलता है। तो ये सिंपल कॉन्सेप्ट है। मैंने आप लोगों को कल ज़ीरो हीरो हेज रेनबो की भी बताई थी। मैं एक काम करता हूँ, उसकी एक अलग से वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि चीज़ें और सही से आप लोग समझ पाओ, है ना। तो चीज़ों को ध्यान रखो। जो नए हैं उनके लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट नोट्स होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी। देखो मार्केट में हो तो चीज़ों को समझो और उसके बाद अपने हार्ड अर्न्ड मनी को आपको मार्केट में लगाना चाहिए, ठीक है। चलो तो आ, हम लोगों ने कल क्या डिस्कस किया था आ, उस बेस पे देखते हैं। देखो नीचे क्या डिस्कस किया था कि ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड कल एक सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा या कर सकता है, ठीक, सपोर्ट की तरह बिहेव कर सकता है। और मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो फिर मार्केट ऊपर जाएगा और 400 को ब्रेक करेगा, तभी आपकी एंट्री होनी चाहिए। बहुत सिंपल था, बहुत सिंपल में समझाया था मैंने। तो देखोगे उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मार्केट फिर अगर ये नहीं होल्ड, इस तरह से अगर मार्केट नीचे जाता है और ये ब्रेक नहीं करता है तो फिर मार्केट साइडवेज हो जाएगा। जिन्होंने देखा था कल वीडियो, वैलिडेट करना है इसको। और हम लोगों ने ऊपर के टारगेट्स क्या डिस्कस किए थे, 560 निकलेगा तो फिर हम लोग 600 देखेंगे और 600 एक आ, आप रेजिस्टेंस की तरह देख सकते हो और 640 भी एक रेजिस्टेंस है। जब तक ये नहीं निकलेगा तब तक मार्केट ऊपर नहीं जा सकता है। तो उस तरह से ही देखोगे कि मार्केट इसी रेंज में रह गया, जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया था, लगभग 160 पॉइंट्स के रेंज में nifty घूमता रहा आज। ठीक है, कल के लिए लेवल डिस्कस कर लेते हैं, बहुत सिंपल रखना है, ठीक है, बहुत सिंपल रखना है। कल के लिए ये लेवल ध्यान रखो। अगेन लेवल वही होंगे, कुछ डिफरेंस नहीं है लेवल में हमारा। 24 400 नीचे ध्यान रखना है। और ऊपर की अगर बात करें, ऊपर की अगर हम लोग बात करें, ऊपर 24 640 का ध्यान रखो और नीचे 24 400 का। ये ब्रेक करे तब नीचे के बारे में सोचना है और ये ब्रेक करे तब धीरे धीरे मार्केट को ऊपर के बारे में आप सोच सकते हो। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखोगे कि एक अच्छी खासी बाइंग हो गई। चीज़ों को समझने की कोशिश करो, यहाँ पर बाइंग हुई, ठीक है, बाइंग होने के बाद क्या हुआ, यहाँ से कल जो सेलिंग हुई थी, यहाँ से 500 के लेवल से एक सेलिंग फिर से हो गई, ठीक है। बट ऐसी जो बाइंग रही, यहाँ पे बायर इंटरेस्टेड रहे। कॉन्सेप्ट समझो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग है। ये सारी चीज़ें सीख समझ जाओगे तो फिर समझो आपका मोर देन 50% वर्क कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ से सेल, यहाँ पे बायर इंटरेस्टेड हो गए और सेलर इसके नीचे इंटरेस्टेड थे और ऊपर के लेवल पे तो सेलर थे ही, तो इस वजह से मार्केट साइडवेज हो गया। तो इस तरह से चीज़ों को देखते रहो, समझते रहो, अच्छे।
तरीके से समझो और अच्छे चीज़ें इसमें आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो। अगेन अब ऊपर के लिए अगर हम लोग बात करें तो आ, कल के लिए अगर स्कैल्पिंग अगर आपको चाहिए तो बहुत सिंपल है, 520 अगर निकलता है तो आप एटलीस्ट 600 640 तक स्कैल्पिंग कर सकते हो ऊपर के लिए। और नीचे की अगर बात करें तो नीचे का बहुत सिंपल है, 24 400 हम लोगों ने जैसा कि डिस्कस किया था। तो अब हम लोग bank nifty को देख लेते हैं। देखो कल एक्सपायरी है तो एक चीज़ का और ध्यान रखना, आ, ये बात ध्यान रखना, अगर मार्केट मान लो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे होता है और या साइडवेज रहता है, लेवल्स मिलते नहीं हैं, तो आ, कोई भी राउंड लेवल ध्यान रखना, राउंड लेवल कोई भी अगर होता है, जैसे मान लो ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड है, ठीक है, इसके पास अगर मार्केट मान लो आ, ये यहाँ से आ, निकला और इधर ही घूम रहा है ऐसे, ठीक है, मान लो मार्केट नीचे से ऊपर आया इधर ही घूम रहा है, या ऊपर से नीचे आया इधर ही घूम रहा है, ठीक है, चीज को समझने की कोशिश करो, ऊपर से नीचे आकर यहाँ होल्ड कर रहा है सेकेंड हाफ में, और नीचे से ऊपर गया है, कोई भी कंडीशन हो सकता है, होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो ये लेवल ना बहुत अच्छा आपको एक्सपायरी में एक स्पाइक दे सकता है, और nifty में भी बीस रुपए के प्रीमियम आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज मानकर चलो, ये होता है, है ना। तो इस तरह से देखना सेकेंड हाफ के बाद अगर मार्केट होवर कर रहा हो, होल्ड कर रहा हो इस तरह से लेवल पे, इसको ऑब्जर्व करके देखना, जल्दबाजी नहीं है, ऑब्जर्व करो चीज़ों को, समझो, उसके बाद एंटर करना है, अच्छे मूव्स आपको मिलेंगे। bank nifty में देख लेते हैं लेवल हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था और उसके आगे चीज़ों को समझ लेते हैं। bank nifty में हम लोगों ने सिंपल सा लेवल डिस्कस किया था कल के लिए भी, और ऊपर के लिए हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, 500 अगर ब्रेक करता है, ऊपर के लिए हमारा 600 का लेवल था, फिफ्टी वन सिक्स हंड्रेड, और नीचे के लिए फिफ्टी वन थाउजेंड सिंपल रखा था, फिफ्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल हमारा था। मार्केट कल इसी रेंज में घूम सकता है, हम लोगों ने ये कल डिस्कस किया था। और देखो मैं फिर कहूँगा कि अगर जो भी एक्सप्लेनेशन है या जो भी आपकी एनालिसिस है वो अगर सही होती है तो आपको उस बेस पे प्लान्ड वे में ट्रेड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं होता है कि मैंने ऐसा कहा तो ये हो गया, है ना, ऐसा नहीं होता है। आपने जो डिस्कस किया, देखो एक्सपीरियंस अगर है आपके पास, टाइम स्पेंड किया है आपने मार्केट में, अच्छा खासा समय दिया है, चीज़ों को सीखा समझा है, तो ये ऑटोमेटिक चीज़ें आप समझोगे। तो आ, मैंने टेलीग्राम में भी आप लोगों को अपडेट किया था कि 51 311 के ऊपर और नीचे की अगर हम लोगों ने बात की थी तो 51 130 था हमारा लेवल, ठीक है। इसके बीच में ट्रेड ना करो तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। इसके बीच में ट्रेड ना करो तो ज़्यादा अच्छा है, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। फिर एक लेवल लगभग दिया था तो वो बहुत लेट से लगभग थ्री पीएम तक पहुंचा, तो एक्सपायरी में थ्री पीएम का इस तरह से कोई मतलब होता नहीं है। एक्सपायरी के लिए मैंने आप लोगों को स्ट्रैटेजी बताई है, उसको ज़रूर फॉलो करना। मैं आप लोगों को एक वीडियो ही प्रोवाइड कर दूंगा उसमें, ठीक है। तो देखो सिंपल रखो, ये बॉक्स आपको बनाना है, सिंपल सा बॉक्स बनाना है आपको, ठीक है। ये बॉक्स बना के रखना है, ठीक है। मार्केट जिधर भी निकलेगा अच्छा मूव आपको देखने को मिलेगा, जिधर भी निकलेगा। इस रेंज में आपको ट्रेड नहीं करना है, ठीक है, नहीं करना है इसमें ट्रेड, नो ट्रेड जोन होगा आपका ये, ठीक है। इसमें ट्रेड नहीं करना है। देखो क्लोजिंग कहीं ना कहीं नीचे ही हुई है, अब चीज़ों को समझने की कोशिश करो, क्लोजिंग कहीं ना कहीं नीचे ही हुई है और 51,000 का वाइब है यहाँ पर, इसलिए मार्केट अभी तक होल्ड है। अगेन ये लेवल अगर कल ब्रेक करता है 51,100 तो फिर नीचे के लेवल आपको अच्छे से देखने को मिलेंगे 51,000, 50,832, और फिर ये ब्रेक करता है तो फिर मार्केट थोड़ा और करेक्ट हो सकता है। ऊपर के लेवल की अगर बात करें तो ऊपर सिंपल रखते हैं, दो लेवल ध्यान रखना, 51,374, ठीक है, 51,374 और 51,461। ये निकलता है तो आपको ये लेवल देखने को मिलेगा, और ये निकलता है तो फिर 500 होल्ड करने की कोशिश करेगा मार्केट, और फिर मार्केट धीरे धीरे ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। लेकिन ऊपर कहाँ, 600 पे सेलर ट्राई करेंगे, फिर 700 पे ट्राई होगा, है ना। तो इस तरह से चीज़ों को आपको लेवल्स को ध्यान में रखना है, ठीक है। तो लेवल्स हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं, सिंपल से लेवल हैं और कुछ ज़्यादा है नहीं। तो इन चीज़ों को देखो, सीखो, समझो और आगे बढ़ते रहो। मैं आप लोगों को जीरो हीरो वाली स्ट्रैटेजी अच्छे से एक अलग वीडियो में, सेपरेट वीडियो में बता दूंगा। और, और आज भी अच्छा खासा वर्क किया, आप लोग बताना ज़रूर। मैं स्ट्रैटेजी डिस्कस करता हूँ, उसमें आप लोगों से ये सारे डाउट्स पूछूंगा। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।